नमस्ते हरियों, चलिए बात करते हैं 6 जून, 6 जून को है शनी जैनती और कौन सी आठ राशियों पर शनी जी की बहुत ज़्यादा ग्रिपा होने वाली है अगर आपके जीवन में साधे सत्य चल रही है, अगर आपके जीवन में शनी का ढहिया चल रहा है, उनसे बचने के ल रिजन्ट देने का काम शनी का रहता है दूसरा काराक होता है करम का जो भी आप काम अपनी लाइफ में करते हैं उस चीज को, उस चीज को करम कहा गया है उस करम को आपके अनुकूल अगर आप रखते हैं अच्छे करम करता है तो शनी आपका पॉ verified तो बड़े द्यान से पजलीजे की शनी जैनती कब बनाई जाती है शनी जैनती जेस्ट महिने की कृष्ण पक्ष की अमावस्या को बनाई जाती है जो कि 2024 में छे जून को बनाई जारी है आपको क्या बात पता है कि सूर्य और चाया के पुत्र शनी देव है और शनी देव जी का जनम जेस्ट महा की अमावस्यक हुआ था और इस दिन शनी जनती बनाए जाती है अगर शनी आपका imbalance होता तो कोई बद पता होना चाहिए कि शनी आपके जीवन में किस किस face में क्या क्या impact डालता है मैं आपको बता देता हूँ शनी की विशेश पांच कारण होते हैं जो कि आपके जीवन से जुड़े होते हैं पहला कारण आपकी life में execution का आप जो भी काम करने की कोशिश करते हैं अगर आपका शनी positive है तो उस काम के अंदर हमेशा continuity बना कर रखेगा बार बर breakdown नहीं देगा दूसरा कारण life में discipline का जिस भी विक्ति का शनी imbalance हो जाता है चाए और उस विक्ति के लाई से discipline चला जाता है उन लोगों की हादत हो जाती है लेट रात तक जगना सही समय पे सोना नहीं चाते सो ही नहीं पाते गलती उनकी क्यांट पर शनी बालंस होता है आप जो काम करते हैं आपको result नहीं मिलता मतलब शनी बालंस है आपके जीवन में धन को बहुत ज़्यदा slow down कर देता है शनी की कहानी के उपर एक बात आती है कि नव घ्रयाओं के अंदर से जब शनी रावन ने शनी को अपने पैरों के नीचे दबा कर रखाता तो हनमान जी ने जब लंका गए थे तो शनी को वहां से मुक्त किया था इसलिए जिस भी विक्ती को शनी को बालंस करना होता है वो हनमान जी की पूजा भी करना शुरू कर देता है हनमान चालिसा का रोज अगर आप नियम से पाथ करते तो शनी आपका कुछ भी नहीं विगाड़ता शनी चरे शनी चरे शनी चरे शनी एक ऐसा नव घ्रहों में प्लैनेट है जो की नियाई का कारक है शनी नव घ्रव में एक मातर ऐसा प्लेनेट है जो आपके करम से जुड़ जाता है. अगर आप अच्छा करम करेंगे तो जब भी शनी की महादशा आएगी, शनी का धैया आएगा, शनी की प्रतंतर दशा आएगी, शनी की शुष में दशा आएगी, शनी की प्राण दशा आएगी, तो इन सारी दशाओं में शनी आपको positive result देगा अगर आपका शनी खराब नहीं है तो, शनी खराब होने के चार विशे लक्षन होते हैं, पहला लक्षन होता है कि ऐसा विक्ति अपनी life में in discipline create कर लेता है, इसरा लक्षन होता है कि विक्ति जो भी काम के अंदर अपना hundred percent देता है, उस काम के अंदर बहुत ज़्यादा delay में साजाती है, और आखरी लक्षन होता है कि अगर ऐसे विक्ति बिमार हो जाता है तो वो बिमारी बहुत ज़्यादा लंबे समे के लिए चलती है, वो बिमार करके बेल आइकन जरूर दबा दीजेगा मैं आपको इस चैनल पर सौवत करता हूं हरी हो अब हम बात करते हैं पहली राशी जो है वरिश्यव राशी वाले जातकों को अचानक से धन प्राप्ति का योग बनता है क्यों बनता है क्योंकि जो वरिश्यव राशी है उसका स्वाम का परिवर्तर होने वाला है जो शनी जेंती है वो आपको फिर पॉजिटिव रिजल्ट देगी इसका मतलब मेश राशी की बारे में बात नहीं कर रहा हूं पहली बात करो विर्शव राशी वालों के लिए विर्शव राशी वालों को अचानक से धन पराप्ति का योग बनता है अब हम बात करते हैं मिथुन राशी की मिथुन राशी का जो स्वामी है वो बुद्ध है बुद्ध और शनी अपने आपने दोस्ती का केंद्र बताते हैं इसका मतलब जिस भी विक्ति की राशी मिथुन है उन विक्तियों को तीन विशेश लाब मिलते हैं अगर आप के बाद आने वाला समय शनी जैन्ती के बाद वाला समय आपके लिए बहुत ज़्यादा फेवरेबिल है आपको किसी भी परकार की नेगेटिव इंपेक्ट नहीं पड़ता है आप अपने काम में आपको बहुत अच्छे पॉजटिव रिदल्ट मिलते हैं अगली राशी है करक राशी जिसका स्वामी चंद्रमा है इस विक्ति को तीन फेशिज में लाग मिलने वाला है ऐसे विक्ति कि इस समय पे बहुत ज़ करने की सोच सकता है वो उसके लिए favorable रहेगा उसमें उस विक्ति को कोई लुकसान नहीं है आर्थिक शेत्र की जब हम बात करते हैं फानेशल गेन उस विक्ति की कुण्डली में दिखता है पर share market में पैसा लगाना इस विक्ति के लिए इस समय पे लुकसान दे सकता है तो आपको किस बात का दिहान डखना है कि share market में इस समय पे पैसा आपको नहीं invest करना है सिंग राशी वालों के लिए बहुत अच्छी खुश कबरी आती थे कि आपकी मेहनत का आपको फल मिलने वाला और आपकी नोकरी में परमोशन का योग 6 जून के पास एक्टिवेट होने वाला है ये समय आपके लिए वो समय है कि आप यो काफी समय से मेहनत कर रहे थे उसका र आरमिक शेत्र पर ट्रेवल करते तो ये आपका केंद्र और भी पॉजटिव हो जाता है कन्या रशी वालों के लिए चार विशेश खुशकबरी पहला संतान के पक्ष से विक्ति को लाब मिलता है ऐसे विक्ति को नोकरी में परमोशन का योग रहता है इधर उधर ट्रेवल करने की योजना बनाएगा बिजनस के पांटरी बिसे ट्रेवल करेगा फेबरेबल डिसीजन रहते हैं आपके स्वास्ते में लाब आपको मिलता है काफी समय से चल रही बड़ी बीमारी का इस समय पहानत हो जाता है ऐसे विक्ति को दो विशेश वाइदा मिलता है जो आपक कि हर काम में जो बाकी लोग टांग डाने का काम करे थे तो वाला फेस अब अब खतम हो जाएगा आप उनके ऊपर आ जाएगे मतलब आपको ये शनी और बुद्ध दोनों फेवर करेगा जिसकी वजे से आपकी कुंडली के इंदर अचानक से धन प्राप्ति का योग भी आपको फाइनशल प्राफिट का बहुत अच्छा समय चल रहा है परिवार में किसी भी परकार का कोई मतभेद का समय नहीं है आप अगर अपना पैसा कहीं नई जगा पर लगा करके मासे इंकम सोर्स जनरेट करने की सोच रहे हैं तो आप बिलकुल करें आपको फेवरेबल अगली राशी है व्रिश्यक राशी व्रिश्यक राशी का स्वामी होता है मंगल जो आपके कहिना की प्रॉपर्टी के कारक के कार्यों को बढ़ाता है और वैसे भी व्रिश्यक राशी के उपर शनी की ढहिया चल रही है इसका मतलब अचानक से प्रॉपर्टी से जुड़े हुए जो आपके काम अटक गए है ना आप घर बनाने की सोच रहे थे घर लेने की सोच रहे थे घर को छोड़कर दूसरी जगह पर शिफ्ट होने की सोच रहे थे तो इन सारे कार्यों में आपको सफलता मिलती है ये सारी चीज़े आपके favor में आती है धनुराशी वालों के लिए जो काफी समय से परिवार के अंदर अब विवाद की condition बनी हुए थी मतलब विक्ति को खुद को ये लग रहा था कि मैं जो बात कहता हूं घर में मेरी importance नहीं रखी जाती मैं जो भी बात कहता हूं मेरे बड़े भाई बड़ी बहन मेरे को ignore कर देते हैं तो अचानक से आपके कुंडली के अंदर बहुत अच्छा योग बनेगा ये रुचक राज योग भी अगर ऐसा विक्ति यह सोचता है कि मुझे इंडिया से बाहर जाने का कोशिश कर लेना चाहिए तो यह आपके लिए सही समय है अपने पैसे को फॉरण चीज के पांटवे से इंवेस्ट करने के लिए या इंडिया से बाहर ट्रेवल करने के लिए इस समय इंपोर्ट एक्सपोर्ट का अगर आप बिजनस प्लान करना चाहते हैं तो यह आपके लिए और भी फेवरेबल रहने वाला है मैंने आपको बताया वो आठ कॉन-कॉन से राश्य है जिनको सबसे ज़्यदा लाब और फाइदा मिलने वाला है क्योंकि शनी जैनती के समय पे तो शनी जहनती के सवे पर किन विशेश उपायों का आपको ध्यान रखना है, कौन-कौन से उपाय आपको करने है, तो वो उपायों के बारे में अगली वीडियो में आपसे मिलते हैं, हरियों, नमस्ते.